बच्चों, कैसे हैं आप सब? एकदम बढ़िया। मैं deepak patel, हम सबके channel study with deepak patel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज, आज अपन जिस चैप्टर का जो कुछ भी बचे हुए ऑब्जेक्टिव वगैरह है वो भी ख़त्म कर लेते हैं, ठीक है बच्चों। सो, पहला ऑब्जेक्टिव बन सकता है, मान लीजिए अगर कभी किसी से कोई आपसे पूछ ले कि ऐसा यूनिट ऑफ कैपेसिटेंस क्या होगी, तो आप क्या बोलेंगे? फेरड। आगे बच्चे समझ में, या चाहे यहाँ इलेक्ट्रिकल कैपेसिटेंस लिखे हो, लिखा हो, चाहे कुछ भी लिखा हो, ठीक है। फिर दूसरा आता है कि अगर हम पैरेलल सीरीज की कॉम्बिनेशन देखें, पैरेलल और या सीरीज की, तो इसमें क्या चेंज होता है? याद रखिए इसमें चेंज होता है चार्ज, और सीरीज के अंदर चेंज होता है पोटेंशियल। याद रहेगा ये चीज़। थर्ड चीज़ बन सकती है अपनी कि देखिए, अगर कोई आपसे कभी पूछ ले one farad equal to what, तो आपको याद होना चाहिए वन फेरड मतलब फेरड किसकी ऐसा यूनिट है? कैपेसिटेंस की, मतलब सी। और आप जानते हैं चार्ज की क्या होती है? चार्ज की नहीं, C is equal to Q. Charge की ऐसा यूनिट क्या होती है बताइए? नहीं याद है तो चार्ज की ऐसा यूनिट होती है कूलाम, ठीक। तो C is equal to Q. अब पोटेंशियल की भी, मतलब potential C is equal to Q upon में भी होता है, तो सी को हम, सी की क्या होती है फेरड, क्यू की कूलाम, पोटेंशियल की वोल्ट। ये हो गया, मतलब वन कूलाम अपॉन में वन वोल्ट। समझ में आ गया? One farad equal to one coulomb upon में वन वोल्ट, ठीक। इसके बाद दूसरा न्यूमेरिकल बन सकता है अपना ऑब्जेक्टिव, सॉरी बच्चे एक चीज़ हमेशा याद रखिए, कैपेसिटर एक ऐसा डिवाइस है जो अपने अंदर चार्ज को स्टोर करता है, charge store, stored in it without increasing its size एक ऐसा डिवाइस जो खुद में चार्ज स्टोर करके रखता है उसके साइज को बिना बढ़ाए हुए, इतना समझ में आ गया। उसके बाद और भी ऑब्जेक्टिव बन सकते हैं। आपको अगर पूछ लेगा dimensional formula of electrical capaci-, dimensional formula of electrical potential, तो बताइए आप क्या होगा dimensional formula of electrical potential. तो इसका होता है M L square T minus Q और ए इनवर्स, इतना। ठीक है बच्चों, आगे दिखाई दे रहा है सही से, बढ़िया है। अगर मान लीजिए अगर डाई इलेक्ट्रिक मीडियम हुआ, डाई इलेक्ट्रिक मीडियम हुआ तो पोटेंशियल क्या होता है, डिक्रीज होता है। अपन ने इसके फैक्टर इफेक्टिव पढ़े थे, याद है, तो वही है, वो एक बार फिर से पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा। और एक चीज़ आपको याद हमेशा ही तो परमानेंट रखना होगा कि अर्थ का पोटेंशियल ज़ीरो होता है, ठीक। अर्थ का पोटेंशियल हमेशा ज़ीरो होता है, ये बात हमेशा याद रखनी होगी आपको, ठीक है बच्चों। फिर उसके बाद ऑब्जेक्टिव हमारे पास बहुत सारे बन सकते हैं, लेकिन अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ा है तो आप मेरे हिसाब से सब कवर अप कर लेंगे। अगर आपसे कोई पूछे ले कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस, तो आपको पता होना चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इनटू कितना, distance between the two points, distance between the two points, ये याद होना चाहिए। बढ़िया बच्चों, distance between the two points, ठीक। अगर आपसे कोई पूछे पोटेंशियल कौन सी क्वांटिटी है, कौन मतलब स्केलर है या वेक्टर क्वांटिटी, सो आपको बताना होगा पोटेंशियल इक्वल टू क्या हो जाती है, स्केलर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी मतलब इसमें दिशाएँ नहीं होती हैं पोटेंशियल के अंदर, देयर इज नो डायरेक्शन, ठीक है बच्चों। एक बात मेरी सुनिए, आपको वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट मैंने पहले ही बता चुका था, इस चैप्टर का ना इंट्रोडक्शन पढ़ के आइएगा, उसमें से बहुत सी चीज़ कराई है मैंने, ठीक है बच्चों। एक बात और मेरी बात सुनिए कि इंट्रोडक्शन पढ़ के आइए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जैसे सारे डेरिवेशन मैंने कराए, अगर वो आप कर लेंगे तो बढ़िया चीज़ है, ठीक। वो उसके कुछ क्वेश्चन पूछ लेता है। आज का मेन मेरा उद्देश्य था ये आपको सिखाना, सिखा दिए। आज मैं कुछ छूट गया था जो मेरे से गड़बड़ हुई थी, आज मैं आपको बता देता हूँ कि ये मान लीजिए अपना क्या है, अब मैं बता रहा हूँ क्या, वेन डायग्राम, वेन डायग्राम। देखिए ये मेटालिक डोम है अपना, पाँच मीटर। ध्यान से जल्दी जल्दी समरी में, ये फिफ्टीन मीटर। अब यहाँ एक कंघी लगी हुई है, यहाँ से ये पॉजिटिव टर्मिनल और बैटरी से कनेक्टेड है। ठीक, यहाँ इकट्ठा एक इंसुलेटिंग वाल लगा दिया अपन ने क्योंकि झटका ना लग पाए। ठीक, अब यहाँ एक दूसरा कंघी कनेक्ट है जिसको अपन कलेक्टर कॉम्ब बोलते हैं और इसको स्प्रे कॉम्ब बोलते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ से एक पुली लगी हुई है, ऐसे करके लगा दीजिएगा गोल गोल करके। ये इसको अपन क्या बोलते हैं, बेल्ट बोलते हैं। ठीक है बच्चों, जो बेल्ट वन पी वन से पी टू तक, पी टू की तरफ रोटेट हो रहा है। ठीक है बच्चों, यहाँ चार्ज इकट्ठा होगा, ध्यान से देखिए। अब क्या होगा, यहाँ इसको अपन कंस्ट्रक्शन देखें तो सब बता चुका था। अब मेरा मेन वर्किंग देखिए, यहाँ से चार्ज सप्लाई हुआ, मतलब बैटरी से चार्ज दिया हमने दस हज़ार एम वोल्ट की बैटरी से, दस हज़ार की। यहाँ से चार्ज स्प्रे हुआ, स्प्रे कॉम्ब बोलते हैं। ठीक, इधर से पुली, ये पी टू पुली होती है, ये पी वन पुली होती है। जो पी वन पुली वो सी वन मतलब स्प्रे कॉम्ब से कनेक्टेड होती है, पी टू कलेक्टर कॉम्ब से सी टू सी टू से कनेक्ट होती है। ठीक है बच्चों, यहाँ से यहाँ से चार्ज सप्लाई हुआ, इसने कलेक्ट किया, यहाँ चार्ज इकट्ठा हुआ, फिर इंडक्शन होने के बाद यहाँ से फिर चार्ज गया, फिर एज इट इज़ मतलब चार्ज कंटिन्यूसली होता है। और हमें कितना चार्ज मिलता है यहाँ से, वोल्ट सेवन वोल्ट, मतलब इतना करंट मिलता है। इससे हम कोई सी भी न्यूक्लियर रिएक्शन करा लेंगे, लेकिन इसका साइज़ बड़ा होने के कारण ही इनकन्वीनियंट होता है। इतनी बातें इस चैप्टर की थी। Van de Graaff generator Michael Robert Jameson Van de Graaff ने डिस्कवर किया था। कब किया था? 1931 में किया था। ठीक है बच्चों, क्यों किया था? हाई पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए और हाई पोटेंशियल जनरेट करने के लिए। ठीक है बच्चों, और कुछ इसमें बाकी नहीं था, हाँ इतना ही था। ये अगर इंसुलेटिंग वॉल नहीं होगी ना तो आदमी जहाँ ये बन रहा, मतलब जहाँ काम कर रहे इससे, वहाँ आदमी मर जाएगा। ठीक है बच्चों, एक बात पूछनी थी बच्चों मुझे आपसे कि जैसे कि मैं अभी मैं रोज़ रोज़ वीडियो अपलोड करता हूँ, ठीक है, लेकिन एक ही दिन ऐसा है जब मैं वीडियो अपलोड नहीं करता, संडे का दिन, ठीक है, उस दिन मुझे बहुत घर का काम भी करना होता है इसलिए। सो एक दिन जैसे मैंने इस मंथ में, इस सप्ताह के अंदर एक वो ले लिया था, एक डे ऐसा ले लिया था जिसमें अपलोड ही नहीं की थी वीडियो, तो मैं इस बार संडे को भी अपलोड करूँगा। ठीक है बच्चों, सो आप डोंट वरी रहिए, मैं रेगुलर ही वीडियो अपलोड करूँगा, बस एक दिन छोड़ के, वो भी संडे का दिन। ठीक है बच्चों, इसलिए आप निश्चिंत रहिए, आपको रेगुलर में वीडियो प्रोवाइड करूँगा।
अभी थोड़ी डेटे की प्रॉब्लम है, वरना मैं रेगुलर मतलब बहुत से बहुत तीस चालीस मिनट की वीडियो रेगुलर अपलोड कर सकता था, लेकिन अभी टाइम की कमी रहती है और वीडियो क्वालिटी आप देखते ही होंगे। ठीक है बच्चों, आज की वीडियो में इतना ही। बाकी नया चैप्टर अब स्टार्ट होने वाला है। अगर मैं देखता हूँ अगर कुछ छूटेगा तो मैं बता दूंगा, अगर नहीं छूट रहा तो बढ़िया, हम अब नेक्स्ट लेक्चर में नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ठीक है बच्चों, आज की वीडियो में इतना ही। Have a nice day, पढ़ाई करते रहिए। एक चीज़ और बच्चों, जैसे मैं आपको एक लेक्चर के अंदर कुछ ही डेरिवेशन कराता हूँ, क्यों कराता हूँ? क्योंकि वो आप एक डेरिवेशन सीखें तो वो आप रेगुलर करें, उसको याद रखें। मतलब ये हमने आज सीखा एक डेरिवेशन, मान लीजिए दो डेरिवेशन करते हैं एक वीडियो में, तो डे, दो डेरिवेशन आप हमेशा करिए, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। एक बार मैंने फिर भी बता चुका हूँ ये बात फर्स्ट चैप्टर में और सेकंड चैप्टर में फिर बता रहा हूँ कि आप हमेशा जितना मैं कराऊँ उतना ही करिए, ज़्यादा दिमाग लगाएंगे तो समझ रहे हैं ना, गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए आज के वीडियो में इतना ही। Have a nice day बच्चों, thank you.